भारतीय छात्रों को Ukraine से निकालने के लिए प्रधानमंत्री मोदी और रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन की बातचीत हुई। इस बातचीत का रूस ने पूरा ब्यौरा जारी किया है और Ukraine पर साथ ही रूस की तरफ से बड़ा आरोप लगाया गया है। रूस के मुताबिक पुतिन ने प्रधानमंत्री मोदी को बताया कि रूस तो भारतीय छात्रों को निकलवाने में पूरी मदद कर रहा है, लेकिन Ukraine की सेना ने कई भारतीय छात्राओं को बंधक बना लिया है। रूस का दावा है Ukraine की सेना भारतीय छात्रों को ह्यूमन शील्ड के तौर पर इस्तेमाल कर रही है। हम सीधे रुख करेंगे, हमारे साथ हमारे सहयोगी आशीष कुमार सिंह इस वक्त मौजूद हैं। जानते हैं आशीष से, ये तो बड़े गंभीर आरोप हैं जो रूस की तरफ से Ukraine पर लगाए जा रहे हैं, क्योंकि इसमें अगर कोई मोहरा बनता नजर आ रहा है आशीष कुमार सिंह तो वो भारतीय हैं।
जी हाँ, बिल्कुल। और बड़ी चिंता की बात है कि खुद व्लादिमीर पुतिन ने, राष्ट्रपति ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से बातचीत में उन्होंने बताया, हालांकि उनकी तरफ से ये दावा किया गया, उन्होंने कहा कि as per the latest information, उनके पास जो उस समय तक की सूचना थी उसके मुताबिक भारत के कई छात्रों को यूक्रेनियन फोर्सेज ने हॉस्टेज ले लिया और उनको बाकायदा ह्यूमन शील्ड के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं और उन्हें रशियन साइड की तरफ मूव नहीं करने दिया जा रहा है। पुतिन ने ये क्लेम किया कि वो अपनी तरफ से बाकायदा कॉरिडोर बना करके और रशियन फोर्सेस को इस बात का ऑर्डर दे करके, आदेश दे करके कि एक एक भारतीय को सेफली इवैक्यूएट करना है, निकालना है कॉरिडोर के थ्रू, उसकी भरसक कोशिश की जा रही है। लेकिन इसके बावजूद यूक्रेनियन फोर्सेस पर व्लादिमीर पुतिन ने आरोप लगाया प्रधानमंत्री मोदी से बातचीत में कि उन्होंने कई भारतीय छात्रों को ह्यूमन शील्ड बना लिया है और इसी वजह से प्रधानमंत्री मोदी के साथ बातचीत में रशियन क्रेमलिन की तरफ से जारी बयान में ये दावा किया गया है कि ऐसी स्थिति में पूरी की पूरी जिम्मेदारी की अथॉरिटीज की होगी, यानी यूक्रेन अथॉरिटीज की होगी। रूस अपनी तरफ से प्रयास जारी रखेगा भारतीयों को सुरक्षित निकालने के लिए, लेकिन ये बड़ी चिंता का विषय है और मुझे लगता है निश्चित तौर पर प्रधानमंत्री ने इस ओर ध्यान दिया होगा और इस बाबत जरूर यूक्रेनियन अथॉरिटीज से बात करके इस मसले को जल्द से जल्द सुलझाने और भारतीय छात्रों को यूक्रेनियन फोर्सेज, जैसा कि पुतिन ने अपनी तरफ से दावा किया।
मेरा अगला सवाल दरअसल आशीष आपसे यही था कि रूस के राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर पुतिन, अगर वो भारतीय प्रधानमंत्री से फोन पर ये दावा करते हैं कि Ukraine की सेना भारतीय छात्रों को ह्यूमन शील्ड के तौर पर इस्तेमाल कर रही है, तो फिर ऐसे में भारत सरकार का अब आगे अगला कदम क्या, और क्या वो उठा लिया गया है? क्योंकि Ukraine युद्ध भूमि, वहां तो एक एक पल भारी है उन भारतीय छात्रों पर जो फंसे हुए हैं।
देखिए, मुझे लगता है कि ये बड़ा सेंसिटिव सिक्योरिटी रिलेटेड मैटर है, इसलिए आप इस ओर ध्यान दें कि प्रधानमंत्री की तरफ से बातचीत के बाद प्रधानमंत्री कार्यालय ने जो बयान जारी किया उसमें इस बात का उल्लेख नहीं किया गया, क्योंकि इतना सेंसिटिव मैटर है कि इसको लेकर के औपचारिक तौर पर जो भी कदम उठाए जा रहे होंगे भारत की तरफ से, निश्चित तौर पर भारत सरकार की तरफ से, विदेश मंत्रालय की तरफ से, प्रधानमंत्री ने खुद ही विदेश मंत्रालय को सेंसिटाइज किया होगा कि हर भरसक कोशिश की जाए। संभव है कि प्रधानमंत्री एक आध रोज में खुद यूक्रेनियन राष्ट्रपति से बात करें यूक्रेन फोर्सेस को निर्देश देने के लिए, लेकिन इसका औपचारिक कोई जिक्र नहीं किया गया है। हम ये मान सकते हैं कि निश्चित तौर पर विदेश मंत्रालय अब भरसक प्रयास करेगा। खुद संभव है, जैसा मैं आपसे कह रहा हूँ, कि प्रधानमंत्री यूक्रेनियन राष्ट्रपति से बात करें ताकि यूक्रेन फोर्सेस को ये जल्द से जल्द सख्त संदेश दिया जाए कि अगर भारत के साथ मैत्रिक रिश्ते रखने हैं और ऐसे संकट की घड़ी में जब भारत आपके साथ खड़ा है और रशियन मिलिट्री एग्रेशन की निंदा करता है, ऐसे में भारतीय छात्रों को अगर जो दावा पुतिन ने किया उसमें सच्चाई है तो उन्हें जल्द से जल्द रिहा।
बहुत बहुत शुक्रिया आशीष कुमार सिंह इस तमाम जानकारी के लिए। तो देखिए, जो बातचीत हुई है प्रधानमंत्री मोदी और रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन, इस बातचीत का ब्यौरा रूस की तरफ से जो जारी किया गया है उसके आधार पर हम आपको ये खबर बता रहे हैं। Ukraine पर रूस ने बड़ा आरोप लगाया है प्रधानमंत्री मोदी से फोन पर बातचीत में। तो कुल मिलाकर रूस के दावे का मतलब क्या है, ये रूस की मीडिया का बयान नहीं है, आपको ये समझना होगा। भारतीय छात्रों को Ukraine में बंधक बनाना बेहद चिंता की बात है। रूस का दावा भारत को अपने पक्ष में करने का पैतरा तो नहीं है कहीं, सवाल यह भी उठेगा। रूस का दावा अगर सही तो फिर भारत का अगला कदम क्या होगा?
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।